यह देखिए दोस्तों यह मेरा शमी का प्लांट है और इस शमी के प्लांट को मैंने 5 सेप्टेंबर को रिपॉर्ट किया था और आज है 15 सेप्टेंबर दस दिन का रिजर्ट है और आप यह देखिए सब नई नई ग्रोथ यहां पर शुरू हो गई है और यह कुछ पुरानी यह सब जगह से नई नई ग्रोथ और यह सिर्भ हो रही सिर्फ सिर्फ 10 दिन का राज़ारी तो लिजर्ट पहले पूरा प्लांट यह ब्रांट यह ब्राउन रोटीं से भर गया ये देखें ये सम नई नई पत्तिया हैं यह देखें तो चली आपको मैं और इधर से नीचे से भूर दिखा देती हूं देखें यहां से इस जगह से यह देखने यह नई से यहां से भी यह यह नई ब्रांच नई बल्कुल निकली हैं यहां से तो चलिए अब मैं आपको बताती हूं कि मैंने कैसे रिपोर्ट किया है है यहीं पर मैंने अपने गंबले को शमी प्लान्ट को रिपोर्ट करने के बाद तो मतलब यहां पर जो है मॉर्निंग वाली 3 4 आपको मैंने रिजॉल्ट भी बता दिया और यह देखिए यह है इसकी रूट बॉल है बिल्कुल यह यह देखिए यह रूट बॉल इतनी हो गई है ऐसे इसलिए आप इसकी रूट को मैं प्रून करती हो अब मैं कुछ न्युक्त गरोंगी औरली चौल करे देखिए इसकी अब भूस्याद में यह देखिए यहाला थोरी है इसकी तब ही तो इसकी पत्तियां सूख रही थी उसको बढ़ने के लिए जगा ही नहीं मिल लही थी बिल्कुल यह देखिए क्या पूरा का पूरा मैं पहले भी कर चुकी हो इसको फिर से यह निकाला अब कमलों के में जब हम प्लांट लगाते हैं तो यह होता ही है ऐसा नहीं है कि एक बार कर दिया और हो गया खतम काम फिर हर एक दो साल के अंतर पर इसको रिपार्टिंग करनी ही पड़ती है अब इसको थोड़ा तक कट कर दे रही हो जो लंबी लंबी सी है नहीं है यह यह देखिए यह तो बिल्कुल ऐसे इसकी रूट बॉल ऐसे निकली है बास्केट जैसी एक बार मैंने ऐसे ही किया तो तो इसी में पॉर्चुला का मैंने ग्रोग कर दिया था अब आपको बता दू बस ज्यादा कुछ नहीं है खाली में जो रूट बॉल है मतला रूट यह स्टेम है इसको तोड़ना नहीं है इसको कुछ नहीं करना है इसको कट नहीं करना है बस यह साइट साइट से मैं इसको कट करे दे रही हूं यह जो लंबी लंबी सी है थोड़ और उसके बाद इसमें से स्टेम्स में प्रून करूंगी और उसकी कटिंग भी लगाऊंगी तो थोड़ी थोड़ी सी काट देनी हों इस साइट से जो बड़ी बड़ी से दिख रही है इस स्टेम्स में भी कुछ न कुछ लगा दोंगी यह देखिए बास्केट तैयार हो गया है रूट बॉल की बास्केट बस Mеin वाला जो स्टेप है ना उहां पर कुछ नहीं कर ये वो कराम नहीं कर ना है बस जादा मैं कुछ नहीं इसको कर रहे हूं और छो ये सब है नै ये सब छोटी छोटी रूट lan ये सब ये सब वाली जो है यह सब वापस इसी गमले में ही मैं डाल दूंगी और आपको दिखाती हूँ इसका आपको मैं चलिए नस्दिक से देखाऊ थोड़ा इसके बारे मैं कुछ बता हूँ यह देखे इसमें साइट से ही मेरा एक्चुल में ना प्लांट बहुत पुराना है और यहां से इसकी अलग-ळग से पेड़ा निकलाते हैं इसमें से ही भी, बीज-बीज मीं से भी यह देखिए यह देखेए यह मैंने थोड़ी सी ही इसमें मिट्टी आधी-मिट्टी हैchs और आधी-खाद है अधा-धा हैं दोनों और इसी में थोड़ा सा नेपस गोवर खाद नहीं है आपक पास हो तो आप यूज कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा यह देखें दो मिट्टी के करीब है वर्मी कंपोस्ट है वह मैं डाले दे रही हूं बस और ज्यादा चाहिए नहीं और यह वाली जो मिट्टी पुरानी यह निकली है ना इसको नीचे भर दे रहे हैं इसके होल के उपर यह पत्थर का टुकणा रख दिया है और यह जितनी जो महीन महीन सी रूट्स है पतली पतली सी हैं जो उनको मैंने नीचे गमले में नीचे रख दिया है यह सब धिरे धिरे अपना डीकंपोस्ट हो जाएंगी और ऐसे पूरा रूट बॉल रख दिया मैंने आपको सब दिखाए दिया कैसे रूट की प्रूनिंग कर दिया अब जो बहुत पूरी बिल्कुल जो है ब्राउन हो च कर देंगे प्रून कर देंगे तो यह शेप भी अच्छा आजाएगा और देखे जो भी यह वाइट वाइट सी स्टेम देख रही है ना इसमें तो पत्ति आएंगी और जो ब्राउन है उसमें नहीं है बस हमेशा की तरह से हमेशा ही जैसे आपको वीडियो में रिपॉर्ट वाला यह तब तक सब यहीं पर रखा हुआ था यह भी रूपाट किया अधर यह हर्शिंगार है तो काफी हाड़ी प्लांट रहता है ड्रॉट टॉलरेंट होता है तो ज्यादा पानी जरूरत नहीं होती है हर्शिंगार का तो यह देखिए इसमें बड्स आ रहे हैं काफी स प्लांट से बहुत अच्छी फ्लारिंग हो रही है यह देखिए यह मेरा चंपा है और यह मेरा अलमंडा है इसमें काफी फ्लारिंग हो रही है इस वाले में तो मैंने अभी तक कोई भी खाद नहीं दिया इसका वीडियो इसका लिक में शेयर कर दूंग अगर आप देखना तो बिल्कुल देख रहे एक दम भरा हुआ है ब 따ma became पूरी फूल फूल भरी हो यह देखे और दिखाथियों यह देखे सब यहां fully full है प्ली फूल हैं बिलकुल काफी जदा फैल गई है साइप्रेस वाइन तो लगी किसमें है निया छोटे-छोटे से दो प्लास्टिक के हैं निप उस ही मला गया हुई है यह देखिये साइप्रेस वाइन खुब जहां तहां यहां वहां खुब सब लगी हुई है और औलियंडर मेरा कटिंग वाला जो अलियंडर प्लांट है ये बहुत वड़िया फ्लारिंग कर रहा है एक औलियंडर में तो दूस्तों सीट पॉट भी बने लगा मैं आपको दिखाती हूं एक चली ना इसमें पानी दिया नहीं था बहुत चोटे से ये डिब्बे में लग है ये ओर बहुत उो ग्ड़ है तो और गां